Hello everyone, welcome to my channel. तो आज का जो पार्ट है वो बहुत ही क्यूट एंड रोमांटिक होने वाला है। तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं, जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि मिस्टर यू है ना, वो सियान की केयर करते हैं और उसे बात लेने में उसकी हेल्प करते हैं। तभी थोड़ा थोड़ा उसको होश आने लग जाता है, सियान को सोच रहता है कि ये गुदगुदी जैसा मुझे फील क्यों आ रहा है, ऐसा लग रहा है कोई मुझे टच कर रहा है। अब वो धीरे धीरे अपनी आंखें खोलता रहता है और देखता है कि हम्म, ये कौन है जेंटल जिसके हाथ में मुझे बहुत ही सॉफ्टनेस फील आ रहा है। और जैसे ही वो देखता है कि वो कोई और नहीं मिस्टर यू हैं, जहाँ पर मिस्टर यू पूछता है कि हे सियान तुम जग गए हो, और सियान बहुत ही डर जाता है और वो उनसे दूर मतलब उसको दूर करते बोलता है कि आई एम सॉरी, मैं मैंने आपको फिर यहाँ पर मिस्टर बोलता है कि क्या मैंने तुम्हें डरा दिया सियान, I am sorry to, वो बस मैं तुम्हारे हेयर को जो है ना गीला उसको मैं सूखा कर रहा था ताकि तुम्हें कोल्ड ना हो जाए, बस मैं तुम्हारे लिए ड्राई कर रहा था तुम्हारा हेयर। यहाँ पर जो सियान रहता है बहुत ही डर जा रहता है, बोलता है कि क्यों सर आप मेरे साथ क्यों हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा है। और फिर उसको याद आ जाता है कि वो फेरोमोन्स के अंडर आ गया था और फिर वो सोचता है कि हाँ इन्हें एक्सप्लेनेशन देने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है ये सब क्यों हुआ, किस टाइप से हुआ। और वो अपने आप को ही मतलब इस सब के लिए ब्लेम करता रहता है और वो कहता है कि डोंट टेल मी, वो सब तो नहीं हो गया ना। और जब उसका स्ट्रॉन्ग फेरोमोन्स रहता है जो उसका मिस्टर यू अल्फ़ा है और उसको ओमेगा का, तो समझ जाता है कि हाँ इस पूरे लिविंग रूम में इवन यहाँ बाथरूम में भी उसका स्मेल है। और उसका सर झुक जाता है, बोलता है कि आई एम सॉरी मैंने आपको इन सब में फिर से इन्वॉल्व कर दिया सर। और उसकी पूरी बॉडी कांपती रहती है और वो अपने आप पे सच में गुस्सा करता रहता है, बोलता है कि मैंने कहा था कि ऐसा कभी नहीं होगा फिर से, मैं ऐसा नहीं करूँगा। और वो बहुत ही शर्मिंदा होता है अपनी बातों के लिए, बोलता है कि मुझे पता है मेरा फेरोमोन्स अनस्टेबल है, इस वजह से हुआ है। और वो मन में सोचता रहता है मैंने अपना माइंड बना लिया था कि ऐसा फिर से नहीं होगा, पर ये कितना रिडिकुलस है, वो सब फिर से हो गया। क्योंकि उसकी ऐसी हालत देख के मिस्टर यू को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता रहता है। और वो जेंटली उसके हाथ को होल्ड करके बोलता है कि नहीं ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हारे फेरोमोन्स के अंडर आ गया था सियान, मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। और वो घुटनों में आ जाता है ना, कितना प्यारा, वो घुटनों में आके बोलता है कि हाँ मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ अभी भी, और जितनी बार भी मैंने तुम्हारे साथ ये किया, आई एम सॉरी, मुझे ये रियलाइज़ बहुत लेट से हुआ है। तो यहाँ पर सियान को तो बिलीव ही नहीं होता रहता है कि अरे मैं शायद सपना देख रहा हूँ, ये क्या बोल रहा है, ये मुझे लाइक करते हैं। और बोलता है कि नहीं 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 ऐसा हो ही नहीं सकता है, मतलब वो फ्लिंच हो जाता है उन सब उसकी बातों से। तो अपने आप को ही बोलता है कि नहीं मुझे जगना पड़ेगा, ये ड्रीम ही है। अपने मुंडी को शेक करते बोलते हैं कि नहीं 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 ऐसा हो ही नहीं सकता, ये ज़रूर ड्रीम है। जैसे सर।
मिस्टर यू हैं वो स्माइल करते हैं और वो उसके पास नज़दीक जाके बोलते हैं कि हम्म, मुझे ये बहुत लेट रियलाइज़ हुआ, पर सच में तब तक तुम अपना माइंड नहीं बनाओगे, मैं तुम्हारे लिए वेट करूँगा जब तक तुम मुझे अलाउ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर सियान को मतलब उसको और अजीब लगता रहता है कि सच में ड्रीम नहीं है। और फिर अपने ख्यालों में सोचते रहते हैं कि हाँ, मैं हमेशा से चाहता था ओमेगा बनना, मैं चाहता था कि मैं मिस्टर यू के साथ रहूँ, और मैंने एक बार नहीं ये कई बार सोचा है कि यदि मैं ओमेगा रहता तो मेरी लाइफ कितनी ईजी हो जाती कि मैं मिस्टर यू के साथ रहता। और वो पूछता है मिस्टर यू से, क्या होता अगर मैं बीटा ही रहता, मतलब मैं कभी ओमेगा बनता ही नहीं, तो क्या आप मुझे फिर भी पसंद करते सर? यहाँ पर मिस्टर यू बोलते हैं कि तुम्हारा कहने का क्या मतलब है? सियान बोलता है कि मैंने कहा यदि मैं ओमेगा नहीं बनता, यदि वो सब कुछ नहीं होता, मैंने इसके बारे में कई बार सोचा है, यदि मैं बीटा ही रहता, अनएक्सपेक्टली मैं ओमेगा बन गया हूँ। आपको पता है मैं हमेशा से चाहता था कि मैं आपके लिए ओमेगा बनूँ, काश मैं ओमेगा रहता, मैं आपके साथ रहता, पर मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था कि मेरी पूरी लाइफ बदल जाएगी। मैं अपने हमेशा से अपने आप को बीटा समझता था, पर मैं ओमेगा बन गया। पता है ये लाइफ कितनी मुश्किल है। कहीं ये सब आप गिल्ट की वजह से तो नहीं कर रहे हैं, या फिर आपको सॉरी फील हो रहा है मेरे लिए? मुझे जानना है, इसलिए तो आप ये सब नहीं कर रहे हैं कि आपको लगता है कि आपने गलती कर दिया है ये सब के लिए। तो वो बहुत ही दुखी रहता है बेचारा, क्या करेगा, उसको लग रहा है कि सच में मतलब ये सब जो कर रहा है एज अ फेवर कर रहा है कि मेरी वजह से ओमेगा बन गया है, या फिर इसको ऐसा सब चीज़ झेलना पड़ रहा है। तो यहाँ पर उसको गलतफहमी को दूर करता है मिस्टर यू, बोलता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाऊँगा इन दोनों के बीच में? सियान कहता है कि हम्म, मे बी आप मिस्टेक कर रहे होंगे लव और गिल्ट के बीच में। यहाँ पर मिस्टर यू समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा कुछ होता तो मैं तुम्हें ये क्यों कहता कि मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ। याद है तुम्हें, मैं तुमसे जब मिला तो मैंने तुम्हें यही कहा कि मैं सिर्फ तुम्हें देखना चाहता हूँ। और उसे समझाने की, उसे कन्विंस करने की बेचारे बहुत ही कोशिश करता रहता है। बोलता है कि मुझे पता है ये बहुत ही मुश्किल है इन सबको एक्सेप्ट कर पाना, but don't worry, I am sorry कि मैं ऐसा कन्फेस कर रहा हूँ, वो भी इस हालत में। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं तुम्हें कैसे समझाऊँ। मैं खुद ही डमी हूँ, मैं अपने फीलिंग पे खुद डाउट कर रहा था, पर मैं समझ गया हूँ। मुझे पता है कि तुम्हें तुम्हें थोड़ा टाइम चाहिए अपने आप को समझने के लिए, और मुझे पता है कि तुम सडनली ओमेगा बन गए हो मेरी वजह से, पर ऐसा कुछ नहीं है। मैं तुम्हें लाइक करता हूँ और मैं सच में ट्राई करूँगा जब तक तुम्हारी सिंसेरिटी मेरे लिए फिर से बदल ना जाए। ये इसकी क्यूट क्यूट बातें सुन के उसकी दिलों की धड़कनें बहुत ही तेज़ होती रहती है सेयान के। यहाँ पर मिस्टर यू बोलते हैं कि तुम्हारा फेस बता रहा है कि तुम अभी कुछ कहना नहीं चाहते हो, और उसकी उंगलियों को पकड़ता है, बोलता है I like you, I like you Seoyan. और वो उसकी बातों से ही बोलता है कि हम्म, मतलब कुछ कह नहीं पाता है और उसके हाथ को किस करते बोलता है कि हाँ आई लाइक यू। जितनी बार वो आई लाइक यू बोलता है वो उतनी बार ही ब्लश करता रहता है और बोलता है कि स्टॉप प्लीज़ आप ऐसा मत करो। और वो अपने फेस को कवर करने लग जाता है क्योंकि वो पूरी तरीके से रेड हो जा रहता है। यहाँ बस मिस्टर यू हंसते बोलता है कि तुम्हारा फेस देखो, तुम्हारा फेस ऐसा लग रहा है जैसा कि पूरा गुब्बारा हो, रेड गुब्बारा। और वो उसको गोदी में उठा के बोलता है कि हाँ ठीक है, अब मुझे लगता है तुम्हें बेड रेस्ट की ज़रूरत है, तुम थोड़ा रेस्ट कर लो। यहाँ पर बोलते हैं हम्म, ऐसा क्यों कर रहे हैं आप, मैं चल सकता हूँ, मुझे नीचे उतारो, मैं खुद चला जाऊँगा। यहाँ पर मिस्टर यू हंसते हुए बोलते हैं कि मुझे पता है, पर मैं इतना तो कर ही सकता हूँ ना, मैं कुछ भी ऐसा वियर्ड थिंग नहीं करूँगा, सो डोंट वरी। यहाँ पर वो अपने मुंह को कवर करके बोलता है कि प्लीज़ आप मुझे नीचे उतार दीजिए, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। मिस्टर यू कहते हैं कि आई एम सीरियस, तुम टेंशन मत लो, मैं तो मैं तुम्हारा परमिशन का वेट कर सकता हूँ, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा ना तुम मिसअंडरस्टैंडिंग मत करो। और उसे सच में बेड पे लिटा देता है। यहाँ पर सियान बस उसको देखता ही रहता है और अपने आप को ना समझने की कोशिश कर रहे है कि ये सब वो क्या रियल है क्या। दूसरे साइड मिस्टर यू बाहर निकल जाते हैं दरवाजे के बाहर, उसकी दिलों की धड़कनें तेज होती है, वो खुद इतना ब्लश करता रहता है, उसको समझ नहीं आता कि रियल में मैंने ये सब कन्फेस कर दिया है क्या। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग दिखाई जाती है जहाँ पर मिस्टर यू रहते हैं ना, सियान के लिए बहुत सारा फूड ऑर्डर करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे लिए ये सब खाना है, तुम्हें बहुत ही अच्छे से खाना खाना है और देखो बिल्कुल भी कमी मत करना। और यहाँ पर सियान बोलता है कि पर ये बहुत ज़्यादा नहीं हो गया है, कुछ ज़्यादा ही। पर भी यहाँ पर यू जो रहते हैं उसकी केयर करते बोलते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं चलेगा, तुम्हें अपना जो खाना है प्रॉपरली खाना पड़ेगा, एटलीस्ट मेरे सामने तो पूरा ही ख़त्म करना पड़ेगा। वो ना चाहते हुए बोलते हैं कि ठीक है थैंक यू सर। और उसको ना हर चीज़ मतलब इतनी केयर कर रहा था, मैं क्या बताऊँ, उसके लिए पानी लेके आ रहा था, उसके इवन खाना भी उसको दे रहा था। बोलता है कि ठीक है तुम्हें ये सब खाना चाहिए और देखो तुम कंफर्टेबली खाओ। जैसे वो खाने लगता है बस उसको प्यार से ही घूर के देखता रहता है। और यहाँ पर सियान खाने पे फोकस ही नहीं कर पाता रहता है, वो अपने आइज़ क्लोज करके मन में सोचता है मैं कैसे खा सकता हूँ, वो तो बस मुझे नॉन स्टॉप घूरते ही जा रहे हैं, ये कितना बर्डन फील हो रहा है। और वो आंखें खोल कर देखता है तो वो देखता है कि मिस्टर यू बहुत ही प्यारी स्माइल कर रहे हैं। उसको स्माइल करते हुए देख के ब्लश हो जाता है और फिर अपना खाने पे फोकस करने लग जाता है। तभी मिस्टर यू कहते हैं ओह राइट, मैं तुम्हें कुछ बताने वाला था। सियान को लगता है कुछ इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ बस मिस्टर यू स्माइल करके बोलते हैं कि I like you even today, मैं तुम्हें आज भी प्यार करने लग गया हूँ फिर से। यहाँ पर मिस्टर सियान जो खाता रहता है खाता रहता है वो खाना गले में फंस जाता है और वो कफ करने लग जाता है। जैसे ही वो कफ करने लग जाता है मिस्टर यू अपने चेयर से उठ के बोलते हैं कि मिस्टर सियान तुम ठीक तो हो ना, और उसको ग्लास में पानी देते बोलते हैं कि हरी अब जल्दी से ड्रिंक करो। और वो ड्रिंक करने लग जाता है। यहाँ पर मिस्टर यू बोलते हैं कि क्या तुम्हें बेटर फील हो रहा है, और वो हंसते हुए बोलता है ठीक है, नेक्स्ट टाइम मैं ऐसा कन्फेस नहीं करूँगा जब हम दोनों खाना खाते रहेंगे। सियान बहुत गुस्से में बोलता है कि सर आप जल्दी से अपना खाना ख़त्म करो और मुझे घूरना बंद करो।
तो आज का ये क्यूट पार्ट आप सब लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you for watching, bye bye.